अठारवी पिर्दिग्या जो बोधिसत्त बाबसाब डॉक्टर अमबर्कर ने हमें दिलवाई वो है कि मैं अपने जीवन को बहुत धर्म के तीन सिद्धानतों ग्यान, शील और सम्ता पर डालने का प्रियास करूँगा ग्यान आप जानते हैं कि बिना ग्यान के कुछ भी संभव नहीं हैं और ग्यान तक पहुचने के लिए शील के मार्ग को अपनाना नितान्त जरूरी है और उस शील के मार्ग को हर तरह से अगर हम देखा जाए अभी जो पीछे ये तेरवी, चौदवी, पंदरवी, सोलवी और सत्रमी प्रितिग्याएं बापस आपने हमें दिलाएं तो वो पंच शील, वही शील के पांचो सिद्धान्त हैं उसी के लिए उन्होंने कहा है कि मैं शील के जो मार्ग है जो बाद धर्म का एक आधार है उस पर चलने की प्रितिग्या करूंगा और सम्ता, सम्ता बहुत ही महत्पूर्ण एक जीवन के लिए जरूरी अंग है और देखा जाए तो इस देश में तो शुरू से लेके आज तक भी असमानता ये समानता भरी पड़ी है सम्ता हैं कहीं भी नहीं नजराती और इंसान को जब तक इंसान नहीं समझा जाए समान नहीं समझा जाए समानता के अधार पर उसके साथ विवार नहीं किया जाए उसके फिरतिया आचनन नहीं किया जाए उससे समानता के अधार पर सम्मान नहीं दिया जाए जीवन में तर आज भी उच नीच इसी तरह से अपना ही जा रही है दिखावे के लिए जरूर ये सब कुछ है कि भई सब ठीक ठाक है सब समान है कानून की नजर में सब समान है लेकिन कानून में भी कौन समान है पैसे वालों के लिए अलग तरह से विभार है जो गरीब हैं वो जेलों में प प्रकुर नें तो कहां समांता है, इसलिए क्योंकि बाबा साथ डडक्टर अबेटकर की जीवन में समांता का बहुत बड़ा महत्ता वो जीवन में तरक्की के लिए बहुत महत्मून है, इसलिए उन्हें dokenda का सिद्धान्त है जो बहुत धर्म के तीन सिद्धान्त है ग्यान शील और समता इन को अपने जीवन में डालने का अपनाने का प्रयास करोगा अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दवाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरे पहुंच सकें आप पे सबसे पहले